Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में जो हम chapter 13 को स्टार्ट करेंगे, जो कि है interface python with SQL. तो यहाँ पे हम देखेंगे कि python का जो हम किस तरीके से कनेक्शन कर सकते हैं SQL के साथ में। मतलब कि हम देखेंगे कि किस तरीके से जो SQL की क्वेरीज वगैरह होती हैं वो हम python की हेल्प से एग्जीक्यूट करा सकते हैं। तो पूरा का पूरा जो कनेक्शन है उसको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। सारी चीज़ें मैं यहाँ पे जो आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊँगा और यहाँ पे मैं बताऊँगा कि किस तरीके से आप अपने python के साथ में SQL को कनेक्ट कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को जो हम बहुत अच्छे से समझेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे किस तरीके से हम python के साथ में बहुत सारे ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। मतलब डिफरेंट टाइप के जो ऑपरेशन है वो भी हम देखेंगे और जो फंक्शंस हैं इंपॉर्टेंट उनको भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे python और SQL की कनेक्टिविटी से रिलेटेड जो भी आपके टॉपिक हैं आपके सिलेबस के, वो सारे जो है हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो आप लोग, इतनी ज़्यादा मेहनत मैं आप लोगों के लिए करता हूँ, लेकिन आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। इतना प्रीमियम कंटेंट जो है मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये कंटेंट जो है आपको बहुत सारे पैसे देने के बाद भी नहीं मिलेगा। आप पूरे यूट्यूब पर चेक कर सकते हैं, ऐसा कंटेंट आपको कहीं पे भी देखने को नहीं मिलेगा। तो मैंने जो है सारा का सारा जो प्रीमियम कंटेंट है वो आपको पूरा फ्री प्रोवाइड कर दिया है। तब भी आप लोग जो है वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जो है और बच्चों के साथ भी शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो लोग भी जो है इसका फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए आज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरीके से हम python को SQL के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम कनेक्शन की बात करें तो कनेक्शन को बनाने के लिए python का SQL के साथ आपको जो है कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। क्या-क्या चीज़ें हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपके कंप्यूटर में python का वर्जन इंस्टॉल होना चाहिए और python का जो वर्जन है वो आपके कंप्यूटर में 3.6 या फिर उससे ऊपर का होना चाहिए। अगर नीचे का भी होगा तब भी आपका वर्क कर जाएगा, ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। 3.4 या 3.5 है तब भी आपका वर्क कर जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि आपके कंप्यूटर में 3.6 या फिर जो है उससे ऊपर का वर्जन है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें सेकंड रिक्वायरमेंट की, तो MySQL जो है वो आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल किया हुआ होना चाहिए। तो ये दो बेसिक रिक्वायरमेंट हैं जो कि आपके कंप्यूटर में होनी चाहिए। तो सभी को पता होगा कि किस तरीके से कंप्यूटर में python को इंस्टॉल करते हैं और किस तरीके से MySQL को इंस्टॉल करते हैं। अगर आप लोगों को नहीं पता MySQL को किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं तो आप लोग जो है Chapter 12 की फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं, उसमें जो है मैंने बताया था कि किस तरीके से जो आप MySQL को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में। इसके अलावा अगर हम बात करें थर्ड रिक्वायरमेंट की, तो आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा MySQL connector for Python. ये जो है आपकी थर्ड रिक्वायरमेंट है जो कि आपको चाहिए होगा। देखिए मैं बता दे रहा हूँ इसको किस तरीके से आप डाउनलोड करेंगे। इसको डाउनलोड करने के लिए जो आप इस तरीके से लिख सकते हैं download MySQL connector slash Python driver. इस तरीके से आप लिख सकते हैं गूगल में। देखिए मैं करके दिखा देता हूँ इसको। देखिए आपको जो है गूगल पे आ जाना है और यहाँ पे लिखना है डाउनलोड MySQL python connector. देखिए इस तरीके से आप लिख देंगे डाउनलोड python MySQL connector और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे जो है आपको इस तरीके से वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। देखिए जो पहला लिंक आएगा तो इसी पे आपको क्लिक कर लेना है। तो आप जो है यहाँ पे क्लिक कर लेंगे।
देखिए जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से जो आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी और यहाँ पे देखिए दो वर्जन आपको देखने को मिलेंगे, एक जो है 64 बिट मिलेगा और दूसरा जो है वो आपको 32 बिट देखने को मिलेगा। तो दोनों ही इंस्टॉलर हैं, दोनों में से आप कोई सा भी डाउनलोड कर सकते हैं। पहले आपको अपने कंप्यूटर में चेक करना है कि जो विंडो आपने इंस्टॉल कर रखी है वो कितने बिट की है। अगर 64 बिट की है तो आप जो है ऊपर वाला डाउनलोड करेंगे जो कि 64 बिट वाला है, और 32 बिट है तो आप जो है नीचे वाला डाउनलोड करेंगे। तो इस तरीके से जो आपको यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। और बहुत ही छोटा सा एप्लीकेशन है, 64 बिट में जो है वो आपका 8.5 एम बी का है और 32 बिट में जो है वो देखिए डेढ़ एम बी का है। तो इस तरीके से यहाँ पे डाउनलोड पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। मेरे कंप्यूटर में जो विंडो है वो 64 बिट है, तो मैं यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे no thanks just start my download. जैसे कि हमने SQL को डाउनलोड करा था, डाउनलोडिंग का प्रोसेस बिल्कुल सेम ही है। तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे आप। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोडिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये डाउनलोड हो रहा है, तो ये आपकी इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो हमारा MySQL connector download हो चुका है, अब इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डाउनलोड वाले फोल्डर में मेरे पास ये डाउनलोड होकर आ गया है। अब जो है आप इसको इंस्टॉल करेंगे। तो इंस्टॉल करने के लिए सिंपली राइट क्लिक करके और इंस्टॉल पर क्लिक कर देना। तो इस तरीके से आपका इंस्टॉल होने लगेगा। इसके बाद में कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे, देन फिर नेक्स्ट करेंगे और इसके बाद में इंस्टॉल पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से ये जो है आपका इंस्टॉल हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि जो कनेक्टर इंस्टॉल हो रहा है वो आपके python वर्जन 8.0 के लिए इंस्टॉल हो रहा है। तो इसलिए कोशिश करना कि आपके कंप्यूटर में जो python का वर्जन हो वो 8 हो। तो यहाँ पे ये जो है इंस्टॉल हो रहा है और ये हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। इसको फिनिश कर देंगे। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो आप python के लिए MySQL के कनेक्टर को डाउनलोड करेंगे और उसको इंस्टॉल करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि हो सकता है आपके कंप्यूटर में जो python का वर्जन है वो नीचे का हो और ये जो कनेक्टर हमने डाउनलोड करा है ये सपोर्ट ना करे। तो ऐसे केस में जो है आपको क्या करना होगा, दूसरा मेथड अपनाना पड़ेगा उसको इंस्टॉल करने के लिए। तो वो मेथड भी मैं आपको बता देता हूँ। उस केस में देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो है कमांड लाइन यूज़ करनी पड़ेगी और कमांड लाइन के हेल्प से जो आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इसको इंस्टॉल करने के लिए जो आपको ये कमांड टाइप करनी पड़ेगी। देखिए कमांड है pip install MySQL connector। ये कमांड आपको टाइप करनी पड़ेगी। अगर ये कमांड वर्क नहीं करती है तो आपको नीचे वाली कमांड टाइप करनी पड़ेगी। वैसे ज़्यादातर केसेस में जो है वो आपकी ऊपर वाली कमांड वर्क कर जाती है। तो बात करते हैं कि इस कमांड को आप किस तरीके से टाइप करेंगे और कहाँ पे इस कमांड को आपको टाइप करना पड़ेगा। तो इस कमांड को टाइप करने के लिए आपको जाना होगा अपने कंप्यूटर के सी ड्राइव में। सी ड्राइव में देखिए आप चले जाएंगे, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से ड्राइव आती हैं, तो सी ड्राइव में आप चले जाएंगे।
और सी ड्राइव में आप देखेंगे तो आपके कंप्यूटर में यूजर्स के नाम से एक फोल्डर देखने को मिलेगा। तो यूजर्स वाले फोल्डर में आप जाएंगे। अगर देखिए कोई python के नाम से आपको फोल्डर यहीं पे मिल जाए तो डायरेक्टली जो है आप उसके अंदर जा सकते हैं। बेसिकली आपको जो है चेक करना पड़ेगा कि जो python आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल किया हुआ है उसका फोल्डर कहाँ पे है। तो ज़्यादातर केसेस में जो है वो यूजर्स वाले फोल्डर में होता है। तो यूजर्स वाले फोल्डर में जाएंगे और यूजर्स वाले फोल्डर में जाने के बाद में जो भी आपका यूज़र अकाउंट होगा उसके नाम से फोल्डर आ रहा होगा। जैसे कि मेरे केस में जो है मेरे नाम से देखिए यहाँ पे फोल्डर आ रहा है। तो इस तरीके से आपके कंप्यूटर में जो भी यूज़र का नेम होगा वो यहाँ पे आ रहा होगा। तो यहाँ पे जो है आपको इस फोल्डर को ओपन कर लेना है। इसके बाद में देखिए यहाँ पे आपको सर्च करना है ऐप डेटा के नाम से फोल्डर। देखिए यहाँ पे जो है आइकन्स को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए आपको जो है ऐप डेटा के नाम से एक फोल्डर को सर्च करना है, जो कि मेरे कंप्यूटर में ये रहा। तो इस फोल्डर को आपको सर्च करना है। अभी ये देखिए होता क्या है, ये जो फोल्डर होता है बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, हिडन होता है। तो आपको जो है इसको शो कराना पड़ेगा। तो शो कैसे कराएंगे, शो कराने के लिए जो है आप यहाँ पे ऑप्शंस में जाएंगे और ऑप्शंस में जाने के बाद में change folder and search option में जाएंगे और यहाँ पे देखिए इस तरीके से ऑप्शन खुल जाएंगे आपके सामने। फिर आपको जाना है व्यू में और व्यू में जाने के बाद में देखिए यहाँ पे एक सेटिंग दे रखी होती है, जिसमें कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है show hidden files and folder. तो इस वाले ऑप्शन पे जो है आपको टिक कर देना है। अगर इस ऑप्शन पर टिक किया हुआ नहीं होगा तो आपका ये फोल्डर जो है वो आपको डिस्प्ले नहीं होगा। तो बाय डिफॉल्ट क्या होता है, ये फोल्डर हिडन होता है, तो आपको यहाँ से शो कराना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे एप्लीकेशंस का डेटा होता है तो कोई डिलीट ना कर दे, इसलिए क्या होता है यहाँ पे ये हिडन रहता है। तो इस फोल्डर को जो आपको शो करा लेना है। इसके बाद में देखिए जब आपको ये फोल्डर मिल जाए तो आपको इस फोल्डर को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको एक लोकल के नाम से फोल्डर मिलेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लोकल के नाम से फोल्डर आ रहा है। तो इस फोल्डर के अंदर जाना है और इस फोल्डर के अंदर जाने के बाद में आपको यहाँ सर्च करना है प्रोग्राम्स के नाम से फोल्डर। देखिए यहाँ पे जो है प्रोग्राम के नाम से फोल्डर आ रहा है। तो इस तरीके से आपके कंप्यूटर में भी देखने को मिलेगा। इस फोल्डर के अंदर आपको चले जाना है और इस फोल्डर के अंदर जाने के बाद में आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको जो है python के नाम से एक फोल्डर देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं python के नाम से फोल्डर आ गया है। तो इस फोल्डर के अंदर भी आपको चले जाना है। अब इसके अंदर जाने के बाद में जो भी आपका python का वर्जन इंस्टॉल हो रहा होगा लेटेस्ट, वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरे में जो है 3.9 है लेटेस्ट वर्जन, तो इसका फोल्डर यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो अब जो है आपको इस फोल्डर के अंदर जाना है। अब इस फोल्डर के अंदर जाने के बाद में आप लोग देखेंगे यहाँ पे कई सारे फोल्डर आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पे जो है आपको एक स्क्रिप्ट के नाम से फोल्डर देखने को मिलेगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रिप्ट्स के नाम से फोल्डर आ रहा है। तो इस फोल्डर को आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद में आप यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे कि कुछ इस तरीके से पिप के नाम से कुछ फाइल्स आपको देखने को मिलेंगी, मतलब कि पिप लिखा हुआ कुछ इस तरीके से आ रहा होगा। तो यहीं तक आपको पहुंचना है। तो यहाँ तक पहुंचने के बाद में आपको करना क्या है, ये जो पाथ आ रहा है देखिए ऊपर लिखा हुआ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पूरा पाथ आ रहा है, इसको आपको ध्यान रखना है और आपको जो है अपने कंप्यूटर में CMD को ओपन कर लेना है। मैं देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ CMD और CMD ओपन करने के बाद में आपको जो है इस वाले पाथ तक पहुंचना है। तो आप चाहो तो एक एक करके यहाँ पे कमांड टाइप करके पहुँच सकते हो, या फिर शॉर्टकट तरीका यह है कि सिंपली आप क्या करो, जो एड्रेस बार यहाँ पे आ रही है, जो पाथ आपको देखने को मिल रहा है, यहीं पे एक बार क्लिक कीजिए और यहाँ पे डायरेक्टली टाइप कर दीजिए CMD। मैं लिख देता हूँ CMD और एंटर प्रेस कर दीजिए। जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो पाथ है वो आपका पूरा यहाँ पे आ चुका है, मतलब कि उस जगह पे आप ऑटोमेटिकली पहुँच जाएंगे। अब इसके बाद में जो है यहाँ पे आपको उस कमांड को रन करना है, जो कमांड मैंने आपको बताई थी उस कमांड को आपको यहाँ पे रन करना है। तो मैं टाइप कर देता हूँ यहाँ पे command pip install MySQL और MySQL के बाद में लिखेंगे यहाँ पे डैश कनेक्टर और इतना लिख के आपको एंटर प्रेस कर देना है। और एंटर प्रेस करने से पहले चेक कर लीजिएगा कि आपके कंप्यूटर में नेट चल रहा हो, नेट चलेगा तभी ये इंस्टॉल होगा। तो आपको यहाँ पे एंटर प्रेस कर देना है। जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो ये नेट से डाउनलोड कर देगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है कलेक्टिंग MySQL connector. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये फाइल्स को डाउनलोड कर रहा है और डाउनलोड करने के बाद में ये इंस्टॉल कर देगा। तो ये तरीका आप अपना सकते हैं जो कि सबसे ज़्यादा सेफ तरीका है और ये तरीका जो सभी python के वर्जन के लिए वर्क करेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। आपको जो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैसेज मिलेगा सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड। तो इस तरीके से अगर मैसेज मिल जाता है तो इसका मतलब ये इंस्टॉल हो गया है। तो अब जो है MySQL का connection python के साथ में बन चुका है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो हम MySQL को python के साथ में कनेक्ट करते हैं और ये जो है आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट है जो कि आपको कनेक्ट करने के लिए चाहिए होंगी। अब बात करते हैं कनेक्टिविटी को क्रिएट करने की। तो देखिए किस तरीके से हम कनेक्टिविटी करके वर्क करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, python को स्टार्ट करना होता है। उसके बाद में जो हमें मॉड्यूल को इंपोर्ट करना होता है। देन जो हम कनेक्शन बनाते हैं, फिर हम जो है कर्सर इंस्टेंस बनाते हैं, फिर क्वेरी को एग्जीक्यूट कराते हैं और फिर जो हम डेटा को एक्सट्रैक्ट करते हैं रिजल्ट सेट से। और उसके बाद में अगर हम चाहें तो एनवायरनमेंट को क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, python को स्टार्ट कर लेना है। और python को स्टार्ट करने की बात कर रहा हूँ मैं python आईडीएल की, कि आप चाहें तो python की जो ऑफिशियल आईडीएल होती है, अगर आपने वो अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर रखी है तो उसको स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कोई और आईडीएल स्टार्ट करना जैसे कि स्पाइडर है तो उसको ओपन कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो पाईचार्म या फिर बी एस कोड यूज़ कर सकते हैं। तो कोई भी आईडी को आप ओपन कर लेंगे। और उसके बाद में देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे MySQL connector को, मतलब कि जो MySQL connector का पैकेज है उसको हम इंपोर्ट करेंगे। तो चाहे तो आप python के ऑफिशियल आईडी यूज़ कर रहे हो या फिर जो है बी एस कोड यूज़ कर रहा हो, कोई सी आईडी यूज़ कर रहा हो, वहाँ पे जो है आपको MySQL connector को इंपोर्ट करना है। जो पैकेज है हमारा जिसको कि हमने इंस्टॉल करा है उसे हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो इंपोर्ट करने के लिए हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे import MySQL dot connector.
ये कमांड हमें जो है वहाँ पे टाइप करनी पड़ेगी। तो आप लोगों को पता ही है कि किस तरीके से हम मॉड्यूल्स को इंपोर्ट करते हैं, जो पैकेज को इंपोर्ट करना मैंने आपको सिखाया था, तो वही चीज़ यहाँ पे है। तो हमें जो है इस पैकेज को इंपोर्ट कर लेना है। इसको इंपोर्ट करने का एक तरीका और है, अगर आप चाहें तो इसको रिनेम करके भी इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो MySQL connector है बाद में जब आप प्रोग्रामिंग करेंगे तो इसको बार बार लिखना ना पड़े, तो आप जो है इसको इस तरीके से शॉर्ट करके भी अपने अकॉर्डिंग जो नाम भी देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। जैसे कि इसका नेम जो है मैंने क्या कर दिया यहाँ पे SQL कनेक्ट। तो इस तरीके से आप जो है अपने अकॉर्डिंग कुछ नाम देकर इसको इंपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको इसको करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने python की जो आईडीएल है उसको ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं लिख दूंगा कमांड, मैं लिखूंगा इंपोर्ट और मैं लिखूंगा MySQL dot connector और इतना लिख के जो है मैं एंटर प्रेस करूंगा। तो देखिए जैसे मैंने एंटर प्रेस करा है यहाँ पे कोई भी एरर देखने को नहीं मिला है। अगर आपको कोई एरर देखने को नहीं मिलता है तो समझ जाइए कि जो आपका python है वो MySQL के साथ में कनेक्ट सक्सेसफुली हो गया है। जो हमने MySQL connector install करा था वो हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। अगर आपको यहाँ पे एरर देखने को मिलता है तो समझ जाइए जो MySQL connector है वो प्रॉपर तरीके से आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल नहीं हुआ है। और ये जो कमांड चलाई है मैंने python के इंटरेक्टिव मोड में चलाई है, मतलब कि जो python का सेल है वहाँ पे मैंने इस कमांड को चलाया है। इसके बाद में जो हम इसको प्रॉपर स्क्रिप्ट मोड में भी चला के देखेंगे। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से MySQL connector को इंपोर्ट करते हैं। अब बात करते हैं कि किस तरीके से हम जो है कनेक्शन को ओपन करेंगे database के साथ में। मतलब कि जो MySQL में क्रिएट किया हुआ हमारा database है उसके साथ में हम जो है कनेक्शन किस तरीके से बनाएंगे। तो कनेक्शन को बनाने के लिए जो है आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो MySQL connector को इंपोर्ट कर लेना है और उसके बाद में जो है आपको यूज़ करना पड़ेगा एक कनेक्ट फंक्शन। एक कनेक्ट फंक्शन होता है जिसको कि आपको यूज़ करना पड़ेगा और इस कनेक्ट फंक्शन के अंदर जो है आपको कुछ पैरामीटर देने होंगे। और वो पैरामीटर क्या है देखिए यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। आपको जो है कुछ इस तरीके से कोड लिखना पड़ेगा। देखिए पहले वाली लाइन मैंने आपको बताई थी कि इस तरीके से आप जो है इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद में जो है आपको क्या करना होगा, एक ऑब्जेक्ट बनाना होगा। ऑब्जेक्ट बेसिकली क्या है, एक तरीके का वेरिएबल है। तो एक ऑब्जेक्ट आप बना लेंगे और इस ऑब्जेक्ट में क्या करेंगे, इक्वल करके यहाँ पे जो आप पैकेज का नाम देंगे जो कि हमने इंपोर्ट करा है। अगर आपने यहाँ पर रिनेम करके इंपोर्ट कर रखा है तो सिंपली वो नेम यहाँ पर आ जाएगा, फिर आपको ये जो है पूरा इस तरीके से लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अगर आप चाहें तो यहाँ पर रिनेम करके भी कुछ भी लिख सकते हैं, तो फिर आपको वो नेम यहाँ पर लिखना पड़ेगा। और इसके बाद में लगाएंगे डॉट कनेक्ट। तो कनेक्ट क्या है, यहाँ पे एक फंक्शन है और इस फंक्शन के अंदर देखिए कुछ आर्ग्यूमेंट रहेंगे। पहला आर्ग्यूमेंट होगा होस्ट, दूसरा आर्ग्यूमेंट होगा यूजर, थर्ड आर्ग्यूमेंट होगा पासवर्ड और फोर्थ आर्ग्यूमेंट होगा database. तो यहाँ पे अगर हम बात करें होस्ट की, तो होस्ट इक्वल लिखेंगे आप लोकल होस्ट। अब लोकल होस्ट क्यों लिखेंगे, देखिए लोकल होस्ट का मतलब है कि जो database आपका स्टोर किया हुआ है वो कहाँ पे है। तो लोकल होस्ट का मतलब है जिस कंप्यूटर पे हम वर्क कर रहे हैं उसी कंप्यूटर पे है। तो लोकल होस्ट इसीलिए लिखते हैं कि जो हमारा database है वो लोकल कंप्यूटर पे है। तो यहाँ पे लोकल होस्ट लिखा जाता है कि जो होस्ट कर रहा है database को वो कौन कर रहा है, लोकल कंप्यूटर कर रहा है। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ होता है लोकल होस्ट। अगर आपको किसी और कंप्यूटर से एक्सेस करना हो मान लीजिए, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे उस कंप्यूटर का आईपी एड्रेस डालना पड़ेगा।
मतलब कि आपका हो जाएगा होस्ट इक्वल और उसका आईपी एड्रेस आ जाएगा कंप्यूटर का, जहाँ पे भी आपका डेटाबेस स्टोर किया हुआ है। तो यहाँ पे बेसिकली आपको अपने कंप्यूटर पे वर्क करना होता है, तो आप यहाँ पे लोकल होस्ट लिख देंगे। इसके बाद में यूज़र इक्वल करके आप लिखेंगे रूट। तो रूट क्या है, यूज़र का नेम है। जो भी आपका MySQL का यूज़र होता है उसका नेम यहाँ पे आता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा यूज़र होता है वो रूट रहता है। देखिए जब हम इंस्टॉल कर रहे थे MySQL को तो वहाँ पे हमने देखा था यूज़र नेम जो है वो हमारा रूट आ रहा था, तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे रूट ही रहता है। अगर मान लीजिए आपने कोई और यूज़र क्रिएट कर रखा है तो उसका नेम आप यहाँ पे दे सकते हैं। वैसे मोस्टली केसेस में जो है वो हमारा रूट ही रहता है। अगर आपने डिफ़ॉल्ट को चेंज कर लिया है तो आप यहाँ पे अपने यूज़र नेम दे सकते हैं। इसके बाद में पासवर्ड इक्वल आप लिखेंगे पासवर्ड, जो भी आपके रूट का पासवर्ड है। देखिए MySQL में जब आप वर्क करते हैं, देखिए इस तरीके से जब हम MySQL को लॉगिन करते हैं तो यहाँ पे जो पासवर्ड मांगता है तो वो पासवर्ड आप यहाँ पे डाल देंगे। जो भी पासवर्ड आपके लॉगिन के टाइम पे मांग रहा है तो वो पासवर्ड आप यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद में देखिए जो लिखा है डेटाबेस इक्वल स्कूल, तो यहाँ पे आएगा आपका डेटाबेस का नेम, जिससे कि आप चाहते हैं कनेक्ट करना python को, तो उस डेटाबेस का नेम दे देंगे। और ये डेटाबेस आपके कंप्यूटर में पहले से क्रिएट किया हुआ होना चाहिए, मतलब कि MySQL में ये डेटाबेस ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ होना चाहिए, तभी आपका कनेक्शन बनेगा। अगर ये क्रिएट किया हुआ नहीं है तो कनेक्शन नहीं बनेगा। तो आई होप आप लोगों को यहाँ तक की चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब इसके बाद में देखिए मैंने कनेक्शन को चेक करने के लिए कमांड लिख दी है if my con dot, my con क्या है हमारा, देखिए ऑब्जेक्ट। ये जो ऑब्जेक्ट है अगर वो हमारा कनेक्ट हो जाता है, देखिए इस कनेक्टेड लिख दिया है मैंने, तो इसका सिंपल सा मतलब है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है अगर वो कनेक्ट हो रहा है तो प्रिंट कर दो successfully connected to MySQL database, ये मैसेज डिस्प्ले कर दो। और अगर हमारा कनेक्ट नहीं होगा तो हमारा कोई मैसेज देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप चाहें तो एल्स पार्ट में यहाँ पर डाल सकते हैं एक मैसेज कि हमारा जो python है वो डेटाबेस से कनेक्ट नहीं हो रहा है। मैंने यहाँ पर देखिए नहीं लगाया एल्स पार्ट में, अगर आप चाहो तो डाल सकते हो। तो चलिए जल्दी से मैं इसको आपको चला के भी दिखा देता हूँ। तो जल्दी से इस कोड को मैं जो है यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, जिससे कि हमारा टाइम जो है वो टाइपिंग में वेस्ट ना हो। तो इसको मैंने कॉपी कर लिया है। अब चलते हैं python आईडीई में। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने python के आईडीई को ओपन कर लिया है और यहाँ पे मैं चला जाता हूँ स्क्रिप्ट मोड में। तो यहाँ पे जो है इस तरीके से हम स्क्रिप्ट मोड में आ गए हैं और यहाँ पे कर देता हूँ उस कोड को पेस्ट। ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब देखिए इसको रन कराता हूँ। तो रन करने से पहले इसको सेव कर देता हूँ। यहाँ पे इसका नेम दे देता हूँ, मान लीजिए मैं दे देता हूँ ए बी और कर देता हूँ मैं यहाँ पे डॉट बी वाई। ये मैंने सेव कर दिया है। अब रन करते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज आ गया है successfully connected to MySQL database. तो इस तरीके से ये जो हमारा MySQL database से सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से जो हम कनेक्ट करते हैं python को MySQL database से। इसके अलावा अगर आप चाहें तो दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं डेटाबेस का कनेक्शन चेक करने के लिए। आपको देखिए यहाँ पे आर्ग्यूमेंट में फिर डेटाबेस का नेम देने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है आपने कोई डेटाबेस ना बनाया हो तो आपको खाली चेक करना है कि जो आपका python है वो MySQL से कनेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसको आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो है आप इंपोर्ट कर लेंगे और उसके बाद में देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें रहेंगी, बस आपका जो आर्ग्यूमेंट रहेगा डेटाबेस वाला वो यहाँ पे नहीं रहेगा। और सिंपली आपको यहाँ पे एक प्रिंट स्टेटमेंट लगाना है और इस प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर आपको करना है माई मतलब जो ऑब्जेक्ट का नाम है वो देना है और डॉट लगा के यहाँ पे लिख देना है connection अंडर स्कोर आईडी। ये आप कमांड लिखेंगे तो आपको आउटपुट में जो है कोई ना कोई आईडी देखने को मिलेगी। जैसे कि यहाँ पे 18 आ रही है तो कोई ना कोई आपको आउटपुट में आईडी देखने को मिल जाएगी। देखिए इसको भी मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। इसको जल्दी से कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने कॉपी कर लिया। चलते हैं आईडीएलई में। तो देखिए यहाँ पे करते हैं अगेन, यहाँ पे इस वाले कोड को जो है मैं हटा देता हूँ और जो अभी कॉपी किया था उसको मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हमारा कोड आ गया है। अब जो है इसको सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस से और अब करते हैं इसको रन। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हमें जो है यहाँ पे कनेक्शन आईडी देखने को मिल रही है। ये कनेक्शन आईडी जो है आपको SQL का सर्वर प्रोवाइड करता है। देखिए यहाँ पे जो है मैं आपको MySQL में दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मैं MySQL में आ गया हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे कमांड लिखूंगा स्टेटस, मैं लिखता हूँ यहाँ पे स्टेटस और एंटर मारता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से डिटेल देखने को मिल रही है। और यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो आपको जो है यहाँ पे एक आईडी देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से ये जो है यहाँ पे भी कनेक्शन आईडी प्रोवाइड कर रहा है। तो ऐसे ही आपको python में कोई ना कोई कनेक्शन आईडी देखने को मिल जाएगी। और अगर आपको कनेक्शन आईडी मिल रही है तो आप समझ जाइए कि जो आपका python है वो MySQL से सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है, मतलब कि प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। तो आई होप आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से जो आप python को MySQL के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की कि जो हमारा python है वो SQL के साथ कनेक्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, तो इसके बाद में जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें आप करेंगे क्रिएट कर्सर इंस्टेंट। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कर्सर ऑब्जेक्ट क्या होता है और उसको किस तरीके से क्रिएट करते हैं। तो देखिए डेटाबेस कर्सर की अगर हम बात करें तो ये जो है database connectivity के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल कंट्रोल स्ट्रक्चर है। तो इसको अगर हम सिंपल टर्म में समझें तो डेटाबेस कर्सर जो है वो एक स्पेशल कंट्रोल स्ट्रक्चर होता है जो कि आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि जो रिजल्ट सेट आपके पास में उसमें जो रिकॉर्ड है उनकी प्रोसेसिंग आप रो बाय रो कर सकें, मतलब कि रो वाइज प्रोसेसिंग में ये आपको हेल्प करता है। जो भी आपके रिकॉर्ड है रिजल्ट सेट में उनको ये जो है रो बाय रो एक्सेस करने में हेल्प करता है। अब देखिए आप लोगों को माइंड में आ रहा होगा कि जो रिजल्ट सेट है वो क्या होता है। तो देखिए रिजल्ट सेट को जो है मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। मान लीजिए आपके पास में इस तरीके से एक टेबल है स्टूडेंट की। अब इस टेबल में से मान लीजिए हमें डेटा एक्सेस करना है, तो सपोज कि हमने डेटा को एक्सेस करने के लिए इस तरीके से यहाँ पे कमांड लगा दी। मान लीजिए मैं इस टेबल में से रोल नंबर को एक्सेस करना चाहता हूँ और यहाँ पे देखिए स्टूडेंट नेम को एक्सेस करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जो है मैंने रोल नंबर और स्टूडेंट नेम को सेलेक्ट कर लिया है। तो इस टेबल से दो कॉलम जो है मुझे डिस्प्ले हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे जो है इस तरीके से रिजल्ट आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे स्टार लगाता तो पूरा का पूरा डेटा डिस्प्ले हो जाता। तो यहाँ पे जो रिकॉर्ड आ रहे हैं इस तरीके से देखिए यहाँ पे कितने रिकॉर्ड आए हैं हमारे पास में, 4 रिकॉर्ड आए हैं जिनमें कि रोल नंबर डिस्प्ले हो रहा है और नेम डिस्प्ले हो रहा है। तो ये जो रिकॉर्ड आए हैं इसी को हम बोलते हैं रिजल्ट सेट। मतलब कि किसी क्वेरी को लगाने के बाद में जो भी उसका रिजल्ट आता है उसी को हम पूरे को बोलते हैं रिजल्ट सेट। अब इस रिजल्ट सेट में देखिए क्या है, सारे के सारे रिकॉर्ड आ गए हैं, मतलब कि 4 रिकॉर्ड यहाँ पे आ रहे हैं। अगर मान लीजिए एक फील्ड में मैं एक्सेस करूंगा तब भी यहाँ पे 4 रिकॉर्ड आएंगे, अगर दो फील्ड एक्सेस करूंगा तब भी 4 रिकॉर्ड आएंगे। और यहाँ पे हो सकता है कि इन कॉलम्स की जगह पे मैं स्टार लगाता तो पूरी की पूरी टेबल यहाँ पे आती और यहाँ पे जो रिकॉर्ड है वो 4 के 4 ही आ जाते, मतलब कि रिकॉर्ड जो है वो हमारे 4 के 4 आ रहे हैं। तो जो रिजल्ट आ रहा है उस पूरे को हम बोलते हैं रिजल्ट सेट। अब इस रिजल्ट सेट में से हो सकता है हमें ये रिक्वायरमेंट हो कि मान लीजिए मैं चाहता हूँ यहाँ पे एक रो डिस्प्ले करना, दो रो डिस्प्ले करना, तो जितनी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे रो को एक्सेस कर सकता हूँ। तो यहाँ पे इस तरीके से रो वाइज डेटा को एक्सेस करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है कर्सर इंस्टेंस की। तो डेटाबेस जो कर्सर होता है वो आपको इसी काम में हेल्प करता है कि जो रिजल्ट सेट आपके पास में आ गया है उसमें से जो आप रो वाइज डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। तो इस काम के लिए ही हमारा डेटाबेस कर्सर यूज़ होता है। तो I hope आप लोग को इतनी चीज़ क्लियर होगी होगी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से हम कर्सर इंस्टेंट को क्रिएट करते हैं, मतलब कि जो डेटाबेस कर्सर है इसको क्रिएट किस तरीके से करते हैं। तो देखिए क्रिएट करने की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इस तरीके से कोड रहेगा। देखिए यहाँ तक तो जो है आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो है मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, MySQL connector को इंपोर्ट करते हैं, उसके बाद में हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाते हैं और इस तरीके से कनेक्ट फंक्शन लगा देते हैं, और उसके बाद में देखिए यहाँ पे आर्ग्यूमेंट डाल देते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे फोर्थ आर्ग्यूमेंट भी दे सकते हैं, जो कि हमारा डेटाबेस वाला आर्ग्यूमेंट रहेगा। जिस डेटाबेस से भी आप कनेक्ट होना चाहते हैं वो आप यहाँ पे दे देंगे। अब कर्सर को क्रिएट करने की अगर हम बात करें तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा मेन है। यहाँ पे देखिए कर्सर को क्रिएट करने के लिए क्या करते हैं, हम एक वेरिएबल बना लेते हैं। अब वेरिएबल का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं और इसके बाद में इक्वल करके जो आपका यहाँ पे ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट को लिखेंगे और डॉट लगाने के बाद में आप लगाएंगे कर्सर फंक्शन। एक कर्सर फंक्शन होता है, तो जैसे ही कर्सर फंक्शन लगाएंगे जो कर्सर होगा वो आपका इस वाले वेरिएबल में आ जाएगा। अब इस वेरिएबल की हेल्प से ही सारा काम होगा। जब भी आपको डेटाबेस में कोई फंक्शन परफॉर्म करना होगा तो इस कर्सर की हेल्प से ही होगा। तो I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कर्सर को किस तरीके से क्रिएट करते हैं। अब इसके बाद में अगर हम चाहें तो क्वेरी को एग्जीक्यूट करा सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से हम क्वेरी को एग्जीक्यूट कराते हैं। तो देखिए क्वेरी को एग्जीक्यूट कराना आप लोगों को आता ही होगा, MySQL में जो है सभी ने क्वेरी एग्जीक्यूट कराई है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि क्वेरी को हम python में किस तरीके से एग्जीक्यूट कराएंगे, तो यहाँ पे देखिए क्वेरी को एग्जीक्यूट कराने के लिए आपको जो है एक फंक्शन का यूज़ करना पड़ेगा जो कि है एग्जीक्यूट। एग्जीक्यूट फंक्शन की हेल्प से जो है हम इस काम को करते हैं। तो किस तरीके से करेंगे, देखिए यहाँ पे जो है इस तरीके से कोड रहेगा। यहाँ तक की जो चीज़ें हैं वो मैं आपको ऑलरेडी समझा ही चुका हूँ कि इस तरीके से पहले कनेक्टर को इंपोर्ट करेंगे, फिर कनेक्ट फंक्शन लगाएंगे, चार आर्ग्यूमेंट हो जाएंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने डेटाबेस जो है स्कूल दे दिया है, क्योंकि मैं जो है इस डेटाबेस से कनेक्ट करना चाहता हूँ। और उसके बाद में यहाँ पे मैंने आपको बता दिया अभी अभी कि कर्सर को क्रिएट कर लेते हैं। अब क्रिएट करने के बाद में देखिए इस कर्सर की हेल्प से हम क्या करेंगे, जो एग्जीक्यूट फंक्शन है उसको रन कराएंगे और एग्जीक्यूट फंक्शन के अंदर वो क्वेरी डाल देंगे जो कि हम SQL में रन करवाते हैं। तो सिंपली यहाँ पे देखिए मैंने लिख दिया है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम मार्कशीट। तो मतलब कि मार्कशीट के नाम से मेरे पास एक टेबल है जिसमें से जो है मुझे पूरा डेटा एक्सेस करना है। तो इस क्वेरी को आप लोग बहुत अच्छे से जानते ही हैं। तो इस क्वेरी से क्या होगा, पूरा का पूरा डेटा एक्सेस होकर कहाँ आ जाएगा, कर्सर ऑब्जेक्ट में आ जाएगा। देखिए अभी डिस्प्ले नहीं होगा, अगर आप लोगों को लग रहा हो कि यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा तो डिस्प्ले नहीं होगा, जो कर्सर ऑब्जेक्ट है उसके पास में आ जाएगा। मतलब कि सिंपल टर्म अगर हम कहें तो जो पूरा रिजल्ट सेट है हमारा वो कर्सर ऑब्जेक्ट के पास में आ जाएगा। और कर्सर ऑब्जेक्ट से जो है अब आप एक एक करके रिकॉर्ड को अगर चाहें उठाना तो उठा सकते हैं, अगर एक साथ उठाना चाहते हैं तो एक साथ उठा सकते हैं, और एक एक करके उठाना चाहें तो वो भी आप उठा सकते हैं। तो यहाँ पे आपकी हेल्प के लिए मैंने लिख भी दिया है कि जो रिजल्ट सेट है वो क्या हो गया हमारा, कर्सर ऑब्जेक्ट के पास में आ गया है। मतलब कि जो टेबल है हमारी मार्कशीट वाली उसमें से जो है पूरा का पूरा रिजल्ट सेट कर्सर वाले ऑब्जेक्ट के पास में आ चुका है। और रिजल्ट सेट के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ कि रिजल्ट सेट क्या होता है, हमारा जो क्वेरी एग्जीक्यूट होती है उससे जो आउटपुट आता है या फिर आप कह सकते हैं जो रिजल्ट आता है उसी को हम रिजल्ट सेट बोलते हैं, जिसमें कि नंबर ऑफ रिकॉर्ड आपके होते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि जो रिजल्ट सेट हमारे कर्सर ऑब्जेक्ट के पास में आ गया है उससे जो डेटा है, जो रिकॉर्ड है, उनको किस तरीके से एक्सेस करते हैं, मतलब कि वहाँ से जो रिकॉर्ड है उनको एक्सट्रैक्ट किस तरीके से करेंगे। तो चलिए उसको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए जब रिजल्ट सेट आपका कर्सर ऑब्जेक्ट के पास में आ जाता है तो आपको जो है वहाँ से एक एक करके रिकॉर्ड को फैच करना पड़ता है। अगर आप चाहें तो एक बार में सारे रिकॉर्ड को फैच कर सकते हैं। फैच करने का मतलब है एक्सेस करने से। तो एक्सेस करने के लिए यहाँ पे जो आपको फैच फंक्शंस का यूज़ करना पड़ता है। तो बात करते हैं कौन-कौन से फैच फंक्शंस होते हैं। देखिए यहाँ पे जो है मेनली तीन फंक्शंस होते हैं जो कि डेटा को फैच करने के लिए यूज होते हैं। मतलब कि रिजल्ट सेट में जो रिकॉर्ड है उनको फैच करने के लिए ये तीन इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं। तो पहला फंक्शन है फैच ऑल, सेकंड है फैच वन और थर्ड है फैच मैनी। तो चलिए इन तीनों फंक्शन को वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फैच ऑल फंक्शन की। तो स्टूडेंट ये जो फंक्शंस हैं इनको हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो को जो हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ पे देखिए तीनों जो फंक्शन है इनको प्रैक्टिकली करके हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और साथ ही साथ जितने भी SQL के टॉपिक्स हैं उनको भी जो हम नेक्स्ट वीडियो में फिनिश कर देंगे। मतलब कि जो चैप्टर है आपका वो नेक्स्ट वीडियो में फिनिश हो जाएगा। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.